हर हर महादेव काशी के पुन्य धर्ती के आप सब पुन्यात्मा लोगन के प्रणाम हो सावन महिना चल रहा है ऐसे में बाबा के चर्णों में आने का मन हर किसी को करता है लेकिन जब बाबा की नगरी के लोगों से रूबरू हने का मोका मिला है तो ऐसा लगता है कि आज मेरे लिए एक दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है सबसे पहले तो आप सभी को भगवान भोले नात के इस प्रिय महिने की बहुत बहुत शुक्कामनाई ये भगवान भोगल भोले नात के आई अशिरवाद है कि कोरोना के इस संगटकाल में भी हमारी काशी उमीद से भरी हुई है उत्साह से भरी हुई है ये सही है कि लोग बाबा विश्वना दाम इन दिनों नहीं जा पा रहे हैं और वो भी सावन में नजाना पाना तो आपकी पीड़ा में समझ सकता हूँ ये भी सही है कि मानस मंदीर हो दुरगा कुंड हो संकट मोचन में सावन का मेल्या सब कुछ स्थगीत हो गया है नहीं लग पा रहा है लेकिन ये भी सही है कि इस अभूत्पुर्वा संकट के समय में और मेरी काशी हमारी काशी ने इस अभूत्पुर्वा संकट का डटकर मुकामला किया है आज का ये कारकम भी तो इसी की एक कड़ी है कितनी ही बड़ी आपदा क्यों नहों किसी को काशी के लोगों की जीवडता का कोई मुकाबला नहीं कर सकता जो शहर दुनिया को गती देता हो उसको सामने कोरोना क्या चीज है यह आपने दिखा दिया है मुझे बताया गया है कि कोरोना के काशी की जो विशेशता है इस कोरोना की कारण काशी में चाय की अडियां वो भी सुनी हो गई है तब डीजिटल अडी शुरू हो गई है अलग अलग छेत्र की विव्यूतियों ने अडी परंपरा को तो जिवन्त किया है यहां की जिस संगीत परंपरा को बिस्मिल्ला खां जी गिरिजा देवी जी हिरालाल यादव जी जैसे महान साधकों ने समृद्द किया उसको आज काशी के सम्मानित कलाकार नई पिड़ी के कलाकार आगे बढ़ा रहे है इस तरह के अने एक काम पिछले तीन-चार महिने में काशी में निरंतर हुए है इस दोरान भी मैं लगातार योगी जी से संपर्ग में रहता था सरकार के अलग-अलग लोगों से संपर्ग में रहता था काशी से जो खबरी मेरे पास आती थी उसमें क्या करना क्या नहीं करना लगातार सबसे बात करता था और आप मेंसे भी कई लोग हैं बनारस में कई लोगों से मैं रिगुलर्ली फोन पर बात करता था, सुकदुख पूचता था, जानकारिया लेता था, फिडबेग लिया करता था और उसमें से कुछ इसी कारकम में भी, मुझे पका भरुचा है किया बैटे होंगे, जिन से कभी मेरी फोन पर बात भी हुई सिती क्या है, यहां क्या व्यवस्ताएं की जा रही है, क्वारंटीन को लेकर के क्या हो रहा है, बाहर से आये स्रमिक साथ्यों के लिए हम कितने प्रबंद कर पा रहे, यह सारी जानकारिया, मैं बिलकुल लगाताल लेता रहता था. साथियों हमारी काशी में बाबा विश्वनात और मा अनपुर्णा दोनों विराजते और पुरानी मान्यता है कि एक समय महादेव ने खुद मा अनपुर्णा से विख्षा मांगी थी तबी से काशी पर ये विशेश आशिरवाद रहा है कि यहां कोई भूखा नहीं सोएगा मा अनपुर्णा और बाबा विश्वनात सब के सब के खाने का इंतजाम कर देंगे आप सभी के लिए तमाम संगठनों के लिए हम सभी के लिए ये बहुत सोभागे की बात है कि इस बार गरीबों की सेवा का माध्यम भगवान ने हम सब को बनाया है विशेश कर आप सब को बनाया है एक तरह से आप सभी मा अनपुर्णा और बाबा विश्वनात के दूत बनकर हार जरूरत मदन तक पहुँचे हैं इतने कम समय में फूड हेल्प लाइन हो कॉम्यूनिटी कीचन का व्यापक नेटवर्क तयार करना हेल्प लाइन विश्शित करना डेटेया साइंस की आधुनिक विज्ञान टेक्नोलोजी की मदर लेना बारानसी स्मार्ट सिटी के कंट्रोल एवं कमांड सेंटर का इस सेवा के काम में भरपूर इस्तिमाल करना यानि हर स्तर पर सभी ने गरीबों की मदद के लिए पूरी क्षमता से काम किया और मैं ये भी बता दूँ हमारे देश में कोई सेवा भाव ये नई बात नहीं है हमारे संस्कारों में है लेकिन इस बार का जो सेवा कारिय है वो सामान्य सेवा कारिय नहीं है यहां सिरफ किसी दुखी के आंखु आंसु पहुंचना किसी गरीब के खाना देना इतना नहीं था इसमें एक प्रकार से कोरोना जैसीस बिमारी को गले लगाना इसका रिस्क भी था कहिए कोरोना हमारे गले पड़ जाएगा तो और इसलिए सेवा के साथ साथ त्यांग और बलीदान की तैयारी का भाव भी था और इसलिए हिंदुस्तान के हर कोने में जिन जिन लोगों इस कोरोना के संकट में काम किया है वो सामान्य काम नहीं है सिरफ अपनी जिम्मेवारी निभाई ऐसा नहीं है एक भय था एक डर था एक संकट सामने था और सामने जाना स्विच्छा से जाना ये सेवा का एक नया रूप है जी और मुझे बताया गया है कि जिला प्रशासन के पास बोजन बांटने के लिए अपनी गाड़िया कम पड़ गई तो डांक विभाग ने खाली पड़ी अपनी पोस्टल बैन इस काम में लगा दी सोचिए सरकारों की प्रशासन की छबी तो यही रही है कि पहले हर काम को मना किया जाता है यह तो मेरा डिपार्टमेंट है तुम को तुम्हे कौन दूँगा मुझे तो यह करना है तुम क्यों न होते हो यह वो ता था लेकिन यहां हमने देखा है कि आगे बढ़ करके एक दूसरे की मदद की गई इसी एक जूटता इसी सामुटता ने हमारी काशी को और भग्य बना दिया है ऐसी मानविय ववस्था के लिए यहां का प्रशासन हो गायत्री परिवार रचनात्मक्स ट्रस्ट हो राष्ट्रिय रोटी बैंक हो भारत सेवास्रम संग हो हमारे सिंदी स्वाज के भाई बहन हो भगवान अवदूद राम कुष्ट सेवास्रम सर्विस्वरी समू हो बैंकों से जुड़े लोग कोट पेंट टाई छोड़कर के गली मोहले में गरीब के दरवाजे खड़े हो जाए तमाम व्यापारी एसोशेशन्स और हमारे अनवर जी तो कितना बढ़िया तरीके से अनवर एहमत जी ने बताया ऐसे कितने अंगनीत लोग और मैं तो अभी सिर्फ पांच साथ लोगों से बात कर पाया हूं लेकिन ऐसे हज़ारों लोगों ने काशी के गवरों को बढ़ाया है सेंकड़ों संस्थाओं ने अपने आपको खपा दिया है सबसे मैं बात नहीं कर पाया हूं लेकिन मैं हर किसी के काम को आज नमन करता हूं इसमें जुड़े हुए हर व्यक्ति को मैं प्रणाम करता हूं और जब मैं आज आपसे बात कर रहा हूं तब सिर्फ जानकारी नहीं ले रहा हूं मैं आपसे प्रेरणा ले रहा हूं अधिक काम करने के लिए आप जैसे लोगों ने इस संकट में काम किये इनके आशिरवार ले रहा हूं और मेरी प्रातना है कि बाबा और मा अन्नपुर्णा मैं आपको और सामर्थ दे और शक्ति दे साथियों करोना के इस संकटकाल ने दुनिया के सोचने समझने काम काच करने खाने पीने सब के तोर तरीके पुरी तरह से बदल दिये है और जिस परकार से आपने सेवा की और सेवा का का समाज जीवन पे बड़ा प्रभाव होता है मैं बच्कमन में सुना करता था कि एक सोनार उसको छोटा मुटा अपने घर में सोनार के नाते वो अपने घर में काम करते थे और कुछ परिवारों के लिए सोने की चीजे बनाना वगेर अपना चलता था। लेकिन उस महाश्राई की एक आदत थी। वे बाजार से दातुन खरिदते थे। सुबह में हम पहले के जमाने में आज ब्रश वगयों करते हैं पहले दातुन करते। और वो असपतान में जाकरके वो जो मरीज होता था। उसके जो रिष्टेदार होते थे। उतनी संख्या गिन करके हर दिन शाम को उनको दातुन दे करके आते थे। यही काम करते थे। और दिन भर अपना सोनार का काम करते थी, आप हरान हो जाएंगे, एक सोनार के रूप में अपने काम के साथ ये दातून लोकों को मदद करने के उन्होंने छोटा सा अपने आदत बना थी, उस पूरे इलाके में कि इतनी छबी थी, उनके सेवाभाव की इतनी चर्चा थी, कि सोने काम कराने के लिए लोग कहते हैं अरे भाई यह तो सेवा भावी है उन्हीं क्या सोने का काम करवाएंगे याने करते थे वो सेवा लेकिन अपने आप उनकी एक विश्वस लेता बनी थी उनके अपने के सोने के काम को हर पडिवार के वो विश्वस तवक्ति बन चुके थे या उसे भी बहुत अधिक भाव से देखता है और जो सेवा लेता है वो भी मन में ठान लेता है कि जब मौका मिलेगा वो भी किसी की मदद करेगा यह चक्र चलता रहता है और यही तो समाज को प्रिना देता है आपने सुना होगा सौ साल पहले ऐसी ही बयानक महामारी हुई थी अब सौ साल के बाद यह हुई है और कहते हैं कि तब भारत में इतनी जन संग्या नहीं थी कम लोग थे लेकिन उस समय भी उस महामारी में दुनिया में जो सबसे ज़्यादा लोग मर गए उन में से हमारा हिंदुस्तान भी था करोड़ों लोग मर गए थे और इसलिए जब इस बार महामरी आई तो सारे दुनिया भारत का नाम लेते ही उनको डर लगता था उनको लगता था भाई सो साल पहले भारत के कारण इतनी बड़ी बरभादी हुई थी भारत में इतने लोग मर गए थे और आज भारत की इतनी आबादी है इतनी चुनोतियां है बड़े-बड़े एक्सपर्ट ये कह रहे थे और भारत पर सवाल खड़ा करने लगे थे कि इस इस बार भी हारत बिगड़ जाएगा लेकिन क्या स्थिती बने आपने देखा होगा 23-24 करोड के आबादी वाले हमारा उत्तरप्रदेश और उसके लिए तो लोगों को धेर सारी शंका कुशंका अबी थी ये कैसे बचेगा कोई कहता था कि यूपी में गरीबी बहुत है यहां बाहर काम क है वो दो गज की दूरी का पानन कैसे कर पाएंगे वो कोरोना से नहीं तो भूख से मर जाएंगे लेकिन आपके सैयोग ने उत्तरप्रदेश के लोकों के परिश्रम ने पराक्रम ने सारी आशंकाओं को द्वस्त कर दिया साथियों ब्राजिल जैसे बड़े देश में जिसकी आबादी करीब 24 करोड है वहाँ यह उत्तरप्रदेश जितना ही बड़ा है वहाँ करोणा से 65,000 से ज्यादा लोकों की दुखत मुत्य हुई है 65,000 लेकिन उतनी ही आबादी वाले हमारे यूपी में करीब करीब 800 लोगों की मृत्यू करोणा से हुई है यानि यूपी में करोणा से हजारों जिंदगियां जिसकी मरने की संभावना दिखाई जाती थी उसको बचाई गई है बचा लिया गया है आस्तिती ये है कि उत्तर प्रदेश्ट ने न सिर्फ संक्रमन की गति को काबू में किया हुआ है बल्कि जिने कोरोना हुआ है वो भी तेजी से रीकवर हो रहे ठीक हो रहे है और इसकी बहुत बड़ी वज़व आप जैसे अनेक महनभोव की जागरूपता, सेवाभाव, सक्रियता आप जैसे सामाजिक, धार्मिक और परोपकारी संगठनों का ये जो सेवाभाव है आपका ये जो संकल्प है, आपके संस्कार है, जिसने इस कठीन समय से, कठीन से कठीन दौर में समाज के हर व्यक्ति को कोरोना के खिलाब लड़ाई लड़ने की ताकत दी है, बहुत बड़ी मदद की है साथियों, हम तो काशी वासी हैं, और कबिरदाज जी ने कहा है, कबिरदाज जी ने कहा है सेवक फल मांगे नहीं, सेव करे दिन रात, सेवा करने वाला सेवा का फल नहीं मांगता है दिन रात, निश्वार्थ भाव से सेवा करता है, दूसरों की निश्वार्थ सेवा के हमारे यही संस्कार है जो इस मुश्किल समय में देश वास्चों के काम आ रहे हैं इसी भावना के साथ केंदर सरकार ने भी निरंतर प्रयास किया है कि कोरोना काल के इस समय में सामान ने जनकी पीडा को साजा किया जाए उसको कम करने के लिए लगातार कोशिश की जाए गरीब को राशन मिले उसकी जेब में कुछ रुपिय रहे उसके पास रोजगार हो और वो अपने काम के रहे रण ले सके इन सभी बातों पर ध्यान दिया है साथियों आज भारत में असी करोड से जादा लोकों को यहां करा बहुत बड़ा है असी करोड से जादा लोगों को मुप्त राशन दिया जा रहा है इसका बहुत बड़ा लाब मनारस के भी गरीबों को स्रमीकों को हो रहा है आप कल्पना कर सकते हैं कि भारत अमेरिका से भी दो गुनी आबादी से अमेरिका की जो टोटल जनसंग है उससे डबल लोगों को एक पैसा लिए बिना उनका भरन पोशन कर रहा है और अब तो इस योजना को नवंबर अंत तक यानि दिपावली और छटपुजा यानि तीस नवंबर तक इसको बढ़ा दिया गया है हमारी कोशिच यही है कि किसी गरीब को त्योहारों के समय में खाने पिने की कमी ना हो खाने के साथ साथ लोकडाउन के कारण गरीब को खाना पकाने के लिए इंधन की दिक्कत ना हो इसके लिए उजवला योजना के लाभार्थियों को पिछले तीन महेने से मुप्त गैस सिलिंडर दिया जा रहा है साथियों गरीबों के जन्दन खाते में हजारों करोर रुपे जबां कराना हो या फिर गरीबों के स्रमीकों के रोजगार की चिंता छोटे उद्योगों को रहेडी ठेला लागाने वालों को आसान रण अपलब्त कराना हो या खेती, परशुपालन, मचली पालन और दुसरे कामों के लिए अइतियासिक फैस्क ले और सरकार ने लगातार काम किया है कुछ दिन पहले ही 20,000 करोर रुपे की मत्स संपदा योजना को भी मंजुरी दी गई है इसका लाब भी इस खेत्र के मचली पालकों को होगा इसके अलाबा यहाँ यूपी में कुछ दिन पहले ही रोजगार और स्वरोजगार के लिए एक और विशे सा भ्यान चलाया गया है इसके तहर हमारे जो हस्तसिल्पी हैं, बुनकर है, दूसरे कारिकर है या फिर दूसरे राज्यों से जो भी स्रविक साथी गाव लोटे हैं ऐसे लाखों कामगारों के लिए रोजगार की व्यवस्ता की गई है साथियों, कोरोना की यह आपदा इतनी बड़ी है कि इससे निपटने के लिए लगातार काम हमें करना ही होगा हम संतोष मान करके बैट नहीं सकते हैं हमारे बुनकर भाई वहन हो नाव चलाने वाले हमारे साथी हो व्यापारी, कारोबारी हो सभी को मैं आस्वस्त करना चाहता हूँ कि हमारा निरंतर प्यास है कि सभी को कम से कम दिक्कत हो और बनारस भी आगे बढ़ता ही रहे मैंने कुछ दिन पहले ही बनारस के विकास कारियों को लेकर प्रशासन से शहर के हमारे विधायकों से भी टेक्नोलोजी के मादम से लंबी मुलाकात की थी बहुत डीटेल में बात्चित की थी एक एक चीज को मैंने टेक्नोलोजी और ड्रॉन की पद्दती से मोनिटर किया था इसमें सडकों, बिजली, पानी होत इसे तमाम प्रोजेक के साथ साथ बाबा विश्वनात धाम प्रोजेक के स्थिति को लेकर भी विश्त्रुत जानकारी मुझे दी गई थी मैंने आवश्यक सुचनाए भी दी थी कुछ रुकावटे दी होती है तो उसको दूर करने के लिए जहां-जह कहना था वहां भी कहा था इस समय कासी में ही लगबग आठ हजार करोड रुपिय के अलग-अलग प्रोजेक्स पर काम तेजी से चल रहा है आठ हजार करोड रुपिय के काम याने अनेक लोगों को रोजी रुटी मिलती है जब स्थीतियां सामान्य होगी तो काशी में पुरानी रौनग भी उतनी ही तेजी से लौटेगी इसके लिए हमें अभी से तैयारी भी करनी है और इसलिए ही तुरिजम से जुड़े सभी प्रोजेक्स जैसे कुज टुरिजम, लाइट अंड साउंड शो, दसास्व मेग घाट उसका पुनरुद्धार, गंगा आरती के लिए आडियो वीडियो स्क्रीन लगाने का काम, घाटो पर और भी व्यवस्ता प्रभंधन का काम ऐसे हर प्रोजेक्स को तेजी से पूरा करने पर ध्यान दिया जा रहा है। यहां के दूसरे हस्त सिल्प के लिए, यहां के डेरी, मच्छ पालन और मदुमखी पालन के व्यवसाय के लिए नई संभावनों के द्वार खुलेंगे। मच्छ पालन के व्यवसाय में बढ़ चड़कर के भागीदारी सुनिश्चित करें। हम सभी के प्रयासों से हमारी काशी भारत के एक बड़े एक्सपोर्ड हब के रूप में विक्सित हो सकती है। और हमें करना चाहिए। काशी को हम आत्म निर्भर भारत भ्यान की प्रेरक्स थली के रूप में भी विक्सित करें, स्थापित करें। साथियो, मुझे अच्छा लगा, आज आप सब के दर्शन करने का मोका मिला। और काशी वासियों के सावन महिने में दर्शन होना अपने आप में सहुवाग्य होता है। और आपने जिस प्रकार से सेवा भाव से काम किया है। अभी भी जिस लगन के साथ आप लोग कर रहे हैं, मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। परोपकार के सेवा भाव के अपने काम में आपने सब को प्रेणा दी हैं, आगे भी प्रेणा देते रहेंगे। लेकिन हाँ, एक बात हमें बार बार करनी है, हर किसी से करनी है, खुद से भी करनी है, हम सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ती चाहते हैं, उसको छोड़ना नहीं है। अब रास्तों पर थूकना और उसमें भी हमारा बनारसी पान हमने आदत बदलनी पड़ेगी। दूसरा, दो गज की दुरी, गमचे या फेस, मास और हाल दुलने की आदत को न हमें छोड़ना है, न किसी को छोड़ने देना है। अब इसको हमारे संसकार बना देना है, स्वभाव बना देना है। बाबा विश्वनात और गंगा मैया का आशिरवात हम सभी पर बना रहें। इसी कामरा के साथ मैं मेरी वानी को विराम देता हूं। और फिर से एक बार आपकी इस महान कार्य को प्रणाम करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, हर हर महदेव!